आज हम अपने इस वीडियो में इस देश के नामी गिरामी गायक udit narayan के बारे में बातें करेंगे कि कैसे उन्हें सफलता मिलने के बाद भी आत्महत्या के ख्याल आते थे। क्या है असली किस्सा, जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ। udit narayan का जन्म 1 दिसंबर 1955 को इम्फाल मणिपुर में हुआ था। उनका पूरा नाम udit narayan झा है और उन्होंने हिंदी के साथ मराठी, तेलुगु, तमिल जैसी 14 भाषाओं में 1200 से ज्यादा गाने गाए हैं। उन्हें प्रिंस ऑफ प्लेबैक सिंगर का खिताब खुद लता मंगेशकर जी ने दिया था, लेकिन ये खिताब हासिल करने से पहले, अपना पहला सुपरहिट गाना देने से पहले, फिर 1988 की फिल्म कयामत से कयामत तक का गाना पापा कहते हैं बड़ा नाम करेगा आया और उनकी किस्मत ऐसे पलटी कि फिर उन्होंने पीछे मुड़कर नहीं देखा। इंडस्ट्री में इतना नाम कमाया, अपनी सिंगिंग के बलबूते पर 4 नेशनल अवार्ड तक जीते udit narayan। लेकिन जब नए नए पॉपुलर हुए थे तब उनकी पॉपुलैरिटी उनसे झेली नहीं गई। अपनी पॉपुलैरिटी के चलते उन्हें इतने थ्रेट्स आए और इस सबसे परेशान होकर उन्हें आत्महत्या तक के ख्याल आने लग गए थे। खबरों की माने तो जब कुछ कुछ होता है कि सारे गाने ब्लॉकबस्टर हिट हुए थे तब udit narayan को बहुत सारे थ्रेट कॉल्स आए थे। उनमें उन्हें पैसों की मांग, फिरौती से लेकर इंडस्ट्री छोड़ने तक की भी बातें की गई है। udit narayan ने अपने पूरे करियर में जितना अपनी प्रोफेशनल लाइफ को लेकर चर्चा बटोरी, उतना ही पर्सनल लाइफ के चलते भी उन्हें अटेंशन मिला। udit narayan अपनी जिंदगी में 67 साल आने के बाद भी, 3 अलग दशकों में Filmfare for best playback singer जीतने के बाद भी अभी भी रुकने को तैयार नहीं है, अभी भी चलते जा रहे हैं। अगर आप ऐसी ही खबरों से अपडेटेड रहना चाहते हैं तो बने रहिए हमारे साथ।